तो आज की इस क्लास में हम लोग Sedimentary Rocks के बारे में पढ़ने वाले हैं, जो Petrology का लगभग लेक्चर नंबर सिक्स होने वाला है, ठीक है। इसका हिंदी जो होता है वो होता है अवसादी चट्टान। जैसा कि आपको पता था, चट्टानों का वर्गीकरण हमने किया था जो कि तीन प्रकार का था, एक था आग्नेय, एक था अवसादी और एक था कायांतरित। तो आग्नेय शैल जो था इग्नियस रॉक, उसके बारे में हमारा लगभग लेक्चर चार या पांच लेक्चर ऑलरेडी चैनल पे अवेलेबल है, जिसका प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज की इस क्लास में हम लोग एकदम बेसिक से चलेंगे कि भाई अवसादी चट्टान होता क्या है और पूरा डिटेल से इसका पूरा विशेषता तक हम लोग स्टडी करने वाले हैं। तो अवसादी का मतलब आपको समझना है, सीधी सी बात है। इस पूरे पृथ्वी की यदि बात करें, पूरे पृथ्वी की, तो पूरे पृथ्वी पर टोटल पचहत्तर परसेंट कवर की तरह एक होता है ना कवर, ऊपर से परत ऐसे, तो ये पूरे पृथ्वी का 75 परसेंट कवर के रूप में 75 परसेंट अवसादी शैल से निर्मित हुआ है पूरा। मतलब एक होता है ना कि पृथ्वी का जैसे लेयर होता है, तो इस पूरे पृथ्वी पर 75 परसेंट यानी कि इतना क्या है, वनली अवसादीय शैल है। सब समझ आ गया। इस पॉइंट के अनुसार और भी हम लोग आगे प्रोसेस में बढ़ते हैं। अवसादी शैल को हम लोग इंग्लिश में Sedimentary Rocks बोल देते हैं, जो कि ये भी कंप्लीट हो जाएगा। अवसादी शैल का ही एक और नाम है परतदार शैल, जो कि आपको हम पीछे भी बता चुके हैं। इसी शैल को एक और नाम हम लोग देते हैं, इसको बोलते हैं तलछट्टी चट्टान। क्या बोलते हैं? तलछट्टी चट्टान। और तलछट्टी का मतलब होता है बैठ जाना। अभी आपको ये सब केवल लिख लेना है और एक लाइन से जो है हम आपको बताने वाले हैं, एक एक चीज़ का अर्थ बताएंगे। परपट्टी का निर्माण में, यानी कि जो पृथ्वी का ऊपरी परत है, इस पूरे परपट्टी के निर्माण में अवसादी शैलों का मात्र पाँच परसेंट ही भूमिका है और बाकी जो पचानवे परसेंट है वो इग्नियस और मेटामॉर्फिक यानी कि आग्नेय और कायांतरित शैलों का योगदान है। समझा गया। इसका निर्माण की प्रक्रिया के बारे में बात करेंगे डिटेल से, तब आपको जाकर ये वाला भी समझ में आ जाएगा। ये आपको ऐसे ही लिख लेना है। निर्माण प्रक्रिया हम लोग पढ़ लेंगे ना अवसादी शैलों का, तो टोटल कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। इसके अलावा विशेषता आपको इधर बगल में लिखा हुआ है, लेकिन जब तक आप निर्माण प्रोसेस नहीं समझिएगा तब तक ये भी आपको कोई काम के नहीं होगा। चलिए, तो अब हम लोग जानते हैं कि इसका निर्माण प्रोसेस होता क्या है। सबसे पहले हम लोग पढ़ चुके थे आग्नेय शैल। क्या पढ़ चुके थे? आग्नेय शैल, जिसका निर्माण होता है लावा प्लस मैग्मा से। लावा और मैग्मा से होता है इसका निर्माण, ठीक है। आ, किसका? आग्नेय शैलों का। अब यहाँ पे एक डाउट है कि भाई हम लोग क्लास इलेवेंथ में जो पढ़े थे उसमें एक चैप्टर था विदरिंग का, आ, मतलब अपक्षय उसको हिंदी में बोलते हैं, और उसी के आगे था अपरदन का। तो अब उसी प्रोसेस को यहाँ पर अप्लाई करना है कि भाई कोई भी सेल होगा, आग्नेय सेल पहले होता है, और आग्नेय सेल में कौन सा प्रक्रिया होगा जी बताइए? अपक्षय। कौन कौन सा प्रक्रिया होता है? अपक्षय। तो अपक्षय प्रक्रिया के द्वारा होता क्या? अपक्षय का मतलब क्या होता है? जैसे कि अभी आप लोग पढ़ाया था ना केमिस्ट्री में, विघटन, अपघटन मतलब टूटना होता है। तो अपक्षय का मतलब होता है वनली चट्टानों का टूटना। जब चट्टान जब आपस में टूटने लगेंगे तब उसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं?
अपक्षय। क्या बोलते हैं? अपक्षय। तो चट्टानों का टूटना या चट्टानों का टूटना, अलग होना, चट्टानों का विघटन या टूट फूट कर अलग अलग हो जाना, ठीक है ना, ये सारा प्रोसेस क्या हो जाता है आपका अपक्षय प्रोसेस, जो कि इलेवेंथ में आपको पढ़ा चुके हैं। मतलब कोई भी चीज़ हो, कोई भी पत्थर हो, उसको धर के तोड़ देना है, तोड़ के टुकड़े टुकड़े टुकड़ा में डिवाइडेड कर देंगे तो उसे क्या बोलते हैं हम लोग? विदरिंग, यानी कि अपक्षय प्रोसेस बोलते हैं। समझ आ गया? अब बताइए कि आग्नेय सेल है ना, आग्नेय सेल ये तो कठोर होता है, बताया भी थे, और आग्नेय सेल को हम लोग कौन सा सेल बोल रहे थे? प्राथमिक सेल बोल रहे थे। कौन सा सेल? प्राथमिक सेल। और इसका नाम हम क्या दिए हैं अभी? परतदार। क्या बोल रहे हैं? परतदार। प्लस में तलछट्टी भी तो बोल रहे हैं ना। सबसे पहले समझिए कि परतदार कैसे होता है। जैसे कि एक पत्थर है तो उसको हम लोग नॉर्मली यदि तोड़ें तो उससे ग्रिट बनता है। जैसे कि सड़क वड़क बनाने में नहीं इस्तेमाल होता है, घर और बनाने में गिट्टी को उसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गिट्टी, और उसके इंग्लिश में ग्रिट कहते हैं। तो उसका यदि निर्माण हो रहा है तो जैसे कि हम लोग कैसे पढ़ते हैं, परमाणु परमाणु सब पढ़ते हैं ना, परमाणु नहीं पढ़ते हैं। उसमें क्या बताया था जॉन डाल्टन ने 1808 ईस्वी में कि भाई कोई भी निर्जीव पदार्थ है या कोई भी टुकड़ा हो उसको तोड़े तोड़े, इतना तोड़े इतना तोड़े कि लास्ट में उसको तोड़ा ना जा सके, ठीक है। तो वैसे यहाँ पर भी कि एक पत्थर होगा, एक पत्थर का चट्टानों का तोड़ेंगे हम लोग, मतलब अपक्षय विदरिंग द्वारा। और विदरिंग बताए थे तीन प्रोसेस द्वारा होता है, एक रासायनिक, एक भौतिक और एक जैविक। तीनों में से कोई भी अप्लाई कीजिए, ठीक है ना। इतना टूटेगा इतना टूटेगा कि टूटने के बाद एकदम उसको बालू के फॉर्म में ले आना है। किस फॉर्म में ले आना है? बालू के फॉर्म में। हम अवसादी चट्टानों के निर्माण की बात कर रहे हैं। तो भाई आग्नेय शैल में बालू जब बन जाएगा, समझिए कि सैंड बन चुका है। क्या बन चुका है? सैंड। आपके घर के आसपास देखिएगा बालू वालू जब होता है या कहीं पे पानी बहुत ज़्यादा गिर रहा है, जमा हुआ पड़ा है, तो उस जगह पे आपको एक चीज़ देखने को मिलता होगा कि बालू जब जमता है ना तो बालू के ऊपर एक मिट्टी का लेयर बैठ जाता है, धूल बैठ जाता है, जिसको धूल कहते हैं। कभी भी आपको शुद्ध बालू कहीं पे देखने को नहीं मिलेगा। उसके साथ ऐसे अगर नहीं है तो बालू को उठाकर आप ऐसे दर के नीचे गिरा सकते हो, ऐसे गिराओगे तो उससे धूल निकलता है, निकलता है कि नहीं? तो क्या कह सकते हैं एक लाइन में कि बालू से भी पतला चीज़ होता है जिसको हम लोग धूल कहते हैं। क्या कहते हैं? धूल कहते हैं। इतना कॉन्सेप्ट क्लियर है ना कि जैसे एक बालू होता है, बालू का बा, बालू को भी आपस में रगड़ेगी तो क्या निकलेगा? क्या क्या निकलेगा? धूल निकलेगा। अब ये बात है कि जैसे सड़क वड़क पर हम लोग चलते हैं, धूल वूल चलता है कि नहीं? जैसे सड़क पर चलते हैं तो धूल चलता है ना। अब धूल उड़ेगा तो धूल कहाँ जाएगा? आकाश में नहीं, कहाँ पे जाएगा? नीचे बैठता है ना, नीचे बैठ जाता है सड़क के किनारे, सड़क पे ऐसे बैठता है। तो देखिएगा अक्सर मिट्टी वाले सड़क में आपको धूल देखने को मिलेगा, या पक्का का भी सड़क है ना, तो सड़क है तो सड़क पर ऐसे तो पक्का वाला सड़क पर धूल आता नहीं है, लेकिन जहाँ पे देखिए जिस इलाके में बहुत ज़्यादा धूल है उस धूल को पहले उड़ उड़ने दो, फिर धूल को क्या करने दो, बैठने दो। तो एक प्रकार के जमाव उत्पन्न होता है, मतलब वो जम कर एक मिट्टी के रूप में बनता है, या बालू का टुकड़ा भी होगा तो एक समय बाद क्या हो जाता है, वो परत बन जाता है। समझ आ गया? ये है इसका निर्माण का प्रोसेस। तो ये तो हम लोग मिट्टी निर्माण पढ़ रहे हैं कि भाई धूल बना, धूल आकर कहाँ क्या होता है, धरती पे बैठ जाता है। उसको भी हम शैल के रूप में अवसादी चट्टान बोल सकते हैं। उसको अवसादी चट्टान अभी मत बोलो क्योंकि चट्टान मजबूत होता है, जबकि वो तो मिट्टी में बन गया एक तरीके से। तो उसमें हम लोग ये बोल सकते हैं कि चट्टान अभी नहीं, वो अवसाद बना एक तरीके का। क्या बन रहा है? अवसाद। अवसाद समझते हैं, डिपॉजिट्स उसको इंग्लिश में कहते हैं और हिंदी में निक्षेप।
क्या बोलते हैं? निक्षेप। तो उसको मिट्टी निक्षेप बोलेंगे, सॉइल निक्षेप, सॉइल डिपॉजिट्स। इसको अभी नहीं पढ़ना है। देखिए अब एक और प्रोसेस, ये तो था पहला। दूसरा में यह है कि यदि आपके घर के आसपास कहीं पे बालू का ढेर लगा हुआ होगा, ठीक है, बालू का ढेर लगा हुआ होगा, देखिएगा कि बालू को ना, बालू को बहुत लंबे समय तक, लगभग पाँच से दस साल तक छोड़ देंगे, ठीक है, पाँच से दस साल तक, पाँच से दस साल तक बालू को छोड़ने के बाद उस पर एक परत बन जाता है मिट्टी का। कैसे बनाओ, कैसे बना? और नहीं नहीं, धूल कहाँ से आया, बालू तो रखा हुआ है ना, तो उस पर एक परत बन जाता है। ये सोचने वाली बात है, दिमाग दौड़ाइए, क्लास में आप भले हैं लेकिन दिमाग घर पे लगाओ, जहाँ पे बालू वालू होगा ना वहाँ पे दिमाग लगाइए ऐसे। तो वो प्रोसेस क्या होता है, हाँ ज, ज, मतलब जो बालू होता है ना, तो ऊपरी परत आपस में क्या होने लगते हैं, जमने लगते हैं। अच्छा जमेगा कैसे? ताप, टेम्परेचर।
हाँ टेम्परेचर
विदरिंग में पढ़ाए थे कि ताप, जब ताप पड़ेगा तो वो फैलेगा, पृथ्वी का ग्रेविटेशनल फोर्स है, दबाव लगेगा, दबाव लगेगा, ठीक, एक ये हो गया।
फैलेगा फिर
बारिश का पानी उसी बालू पे आ रहा है, उसी बालू पे बारिश आ रहा है तो क्या होगा, जो रिक्त स्थान है वो तो रगड़ी भी नहीं करेगा, बारिश के बूंद जब अंदर जाएगा तो, तो रगड़ा रगड़ा कर पतला बन जाता है, और वही बहुत लंबा समय हो जाए तो क्या बन जाता है, सेल का रूप ले लेता है। किस चीज़ का रूप ले लेता है, सेल का। और इस प्रोसेस को पता है हम लोग क्या बोलते हैं, सेडिमेंटम बोलते हैं। उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, सेडिमेंटम, ठीक है। अब सवाल ये है कि सेडिमेंट्री, इसका नाम था ना, से, सेडिमेंट्री शब्द से ही क्या बना है, हम सेडिमेंटम शब्द से ही क्या बना है, सेडिमेंट्री। सेडिमेंटम शब्द से ही क्या बना हुआ है, सेडिमेंट्री। सेडिमेंटम को और तोड़ो ना तो इससे एक और शब्द निकल के आता है जिसको हम लोग सीडर कहते हैं। क्या कहते हैं, सेडर या सीडर कह सकते हैं इसको, ठीक है ना। ये सीडर का मतलब होता है जमना। सीडर का मतलब क्या होता है, जमना। अब बताओ कि ये सीडर कैसे आया। हम बोले कि जब बालू जब मिट्टी के रूप में लेगा या पत्थर के रूप में लेगा, जब बालू धीरे धीरे जमेगा तब एक पत्थर बनेगा, तो उसको तो क्या बोल रहे हैं हम लोग, सेडिमेंटम। लेकिन सीडर क्या है, सीडर का मतलब होता है जमना। कि जैसे मान लीजिए कि कोई जीव जंतु अंदर में है, ठीक है ना, जैसे कि नहीं बताया था कोयला निर्माण प्रोसेस कल आपको बताया था। कोयला में क्या होता है कि जो भी जीव है, जो भी जीवाश्म, वो तो जीवाश्म है ना, जीवाश्म का मतलब तोड़ो क्या होगा, जीवों का अवशेष। तो उसको यदि तोड़ेंगे तो एक अलग रूप लेगा कि नहीं लेगा, तो अलग रूप लेगा तो उस प्रक्रिया में वो जम जाता है। अब देखिए जमने का दो प्रोसेस हो सकता है, क्योंकि हमारे पृथ्वी पर दो चीज़ें, एक स्थल और एक जल।
जल
तो जल समुद्र बोल सकते हैं, समुद्री जीव यदि जब मरते होंगे तो कहाँ पे जमेंगे, नीचे नहीं, समुद्र के पेंदा में जमेंगे, तो उसमें भी जमा हो रहा है, वहां पर भी अवसाद बन रहा है।
अंदर
क्या बन रहा है, अवसाद, वहां पर भी अवसाद। और इधर से तो अवसाद बन ही रहा है जो धरती के नीचे में बन रहा है। धरती पर ज्यादा अवसाद बनेगा कि वहां पे
नीचे।
जल में, समुद्र में ज्यादा अवसाद बनेगा कि धरती पे?
सर पहले तो समुद्र में बनेगा।
कहाँ बनेगा? अरे धरती पे बनेगा ज़्यादातर, ठीक है, क्योंकि धरती पर बहुत ज़्यादा प्रोसेस होता है, पानी में कहाँ पे उतना हो पाएगा, उतना तो टेम्परेचर भी नहीं रहता है, है कि नहीं। तो ज़्यादातर कहाँ पे होगा? सेडिमेंटम प्रोसेस ज़्यादा होता है। तो कभी भी पूछेगा कि Sedimentary Rocks का निर्माण किस विधि द्वारा होता है, सेडिमेंट्री। सेडर भी हो सकता है ना, जिसको हम लोग जमना कहते हैं। इसीलिए इस पत्थर का नाम क्या पड़ा है? तलछट्टी। तल मतलब होता है नीचे, तल मतलब क्या होता है? नीचे, गहराई। छट्टी मतलब होता है कि छाट कर बनाया गया है, जो जो जीव है ना उसका अवशेष है। तलछट्टी चट्टान इसी को कहते हैं। और तलछट्टी का मतलब क्या होता है?
बैठ जाना।
बैठ जाना। Concept clear? एक और चीज, अवसाद आप लोग इसको भी बोल सकते हैं कि जैसे मान लीजिए कि कोई भी चीज़ रगड़ाता है तो उससे एक अलग प्रकार का आ, मतलब पदार्थ का निर्माण होता है। जैसे कि आपको हम एक चीज़ बताते हैं कि जैसे मान लीजिए कहीं पे पानी बहुत ज़्यादा बह, मतलब बहाव हो रहा है, पानी बालू सब एक साथ बह रहा है, है ना, तो वहाँ पर देखिएगा मतलब पानी में झाग टाइप का निर्माण होता है बालू के साथ, है ना। देखना कभी भी यदि कोई झरना वरना है तो उस उस जगह पे देखिएगा देखने में, हाँ गाँवों में भी होता है, जैसे नॉर्मल पानी कहीं पे गिर रहा है ना तो नीचे बालू है, हम जान रहे हैं, क्योंकि बालू का निर्माण ही हुआ है पत्थर को टूटने से।
गाँव घर जैसे
अच्छा, मेन चीज़ इसमें बालू है, बालू को ही हम लोग इसको ये बोल सकते हैं, समझ आ गया। तो बालू में भी पानी जाएगा ना तो उसका एक अलग स्वैग बन जाएगा, बालू में ज़्यादा पानी डालो तब भी अलग स्वैग बन जाएगा। अब बालू को अब आप इतना याद रखिए कि बालू को ही हम कौन सा सेल बोलेंगे? सेडिमेंट्री। बालू को ही कौन सा सेल? सेडिमेंट्री।
सेडिमेंट्री।
अब बालू में हम क्या क्या कर सकते हैं? क्या उसमें पानी डाल सकते हैं?
यस।
क्या पानी प्रवेश से हो जाएगा? क्या पानी उसमें प्रवेश होगा? अरे बालू में पानी प्रवेश होगा बिल्कुल, ठीक है।
होगा।
क्या आग्नेय शैल में पानी प्रवेश होगा?
नहीं। आग्नेय।
होगा ही नहीं, होगा ही नहीं, क्योंकि बालू है, इसके बीच में रिक्त स्थान है ना बहुत ज़्यादा, तो इसमें प्रवेश हो जाएगा। इसके बाद और भी अभी देखो यहाँ पे जो बताए थे इसमें पर परत कैसे बनेगा, परत मेन चीज़ यही है, परत कैसे बनेगा। जैसा कि हम बताए थे ना सेडिमेंटम में कि बालू जमेगा तो जम के एक परत का निर्माण करेगा, इसीलिए परत। और आपको कल है कल ही एक चीज़ पढ़ाए थे कि यदि एक बालू को हम बोलेंगे कि क्या ये Sedimentary Rocks है, यस और नो, नहीं है।
नहीं।
क्या इसी प्रकार के बहुत सारे बालुओं को एक ही जगह पे इकट्ठा कर देंगे तो क्या ये परतदार कहलाएगा? यस, क्योंकि ये बालू का एक परत बन गया। समझा गया? कहने का तात्पर्य यह है पूरे क्लास का कि भाई सेडिमेंट्री का मतलब होता है बालू जैसा कोई सेल, एकदम छोटे छोटे पार्टिकल वाला, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा मोटा ये नहीं रहेगा, और होगा भी तो बालू जैसा संरचना होगा। चलिए आगे, 75% आवृत है ये। 75% क्या है? आवृत, मतलब पूरा भूपर्पट्टी के निर्माण में 75% Sedimentary Rocks से ये ढका हुआ है।
समझ आ गया ये क्या किया हुआ है, ढका हुआ है। इसके बाद देखिएगा कि परपट्टी के निर्माण में, पूरे धरती के निर्माण में क्या चीज़ है कि पाँच परसेंट Sedimentary Rocks का क्या है, योगदान है। पूरे भूपरपट्टी में कितना परसेंट है योगदान, पाँच परसेंट, याद रखना है। बाकी बच गया नाइन्टी फाइव परसेंट। क्या बच गया, नाइन्टी फाइव। नाइन्टी फाइव कायांतरित सेल है और उसमें कौन सा सेल है, आग्नेय सेल है। आग्नेय तो बताए हैं कि कितना है, अंतर्वेदी में कोई भी नहीं है, खाली आग्नेय ही है अंदर में। बाहर में आने के बाद वे कौन सा सेल बन जाते हैं, कायांतरित। और आग्नेय का भी रूप होता है, तो आग्नेय और हम लोग कायांतरित पढ़ेंगे ना तो तब आपको पूरा दिमाग खुलेगा कि हाँ कैसे भूपरपट्टी का निर्माण हुआ है। देखिए आपको जब Petrology हम स्टार्ट किए थे, या जिसको हम लोग फिजिकल जियोलॉजी बोल रहे थे, उसमें हमने ये बताया था कि पृथ्वी का निर्माण शुरू में हवा से होता है, फिर लिक्विड से होता है, है ना, मतलब मैग्मा वैग्मा आता है। इसके बाद पृथ्वी का निर्माण सॉलिड स्टेट में होता है। तो हम बताया ना कि जैसे देखो गैसीय माध्यम से लिक्विड में भी आ गया, लिक्विड से अब ठोस बना रहे हैं, तो ठोस बनने का प्रोसेस तीन प्रकार का चट्टान है। कितने प्रकार के? तीन, जिसमें हम लोग ऑलरेडी इग्नियस रॉक के बारे में पढ़ाई कर चुके हैं, कोई दिक्कत नहीं है वहां तक, कोई डाउट है क्या उसमें? नहीं। तो इसमें थोड़ा सा देखना है कि वही पत्थरवा, मान लो कि कोई भी चीज़ हुआ तो उसका तो क्षरण होना है, कोई भी चीज़ जन्म लिया तो उसका मरना फिक्स है, है ना। तो पत्थर कितना भी बड़ा क्यों ना हो, जब बाहर आता है पृथ्वी पर तो उसमें विदरिंग प्रोसेस पक्का है, फिक्स है। बताया था ना कि जैसे पतालीय सेल में या मध्यवर्ती सेल में जो हम लोग बताए थे कि नीचे से कोई पत्थर दिख जाता है तो उसको लोग पूजा करता है, ठीक है। तो पूजा करता है तो प्रोसेस क्या है उसका कि भाई उसको लोग मान लेता है कि पृथ्वी जो हमारे पास क्या है, पत्थर में वृद्धि हो रहा है। क्या हो रहा है पत्थर में वृद्धि, जबकि ऐसा कोई होता है क्या? पृथ्वी पर आया कोई भी पत्थर पृथ्वी पर आ गया तो उसमें रासायनिक अपक्षय होना फिक्स है। समझ आ गया। चलिए अब निर्माण प्रक्रिया भी आपको पढ़ा चुके हैं, को, कोई डाउट है यहाँ पे? विशेषता जानिए क्या होता है। विशेषता मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, जीवाश्म पाया जाएगा। जीवाश्म पढ़ाए थे ना, जीवाश्म का दो दो जीवाश्म का एग्जाम्पल दीजिए, कोयला पेट्रोलियम। कोयला पेट्रोलियम। कोयला कहाँ पे मिलेगा? स्थल मंडल में। और वही जीवाश्म समुद्र के पेंदा में बना हुआ है तो क्या बोलेंगे? पेट्रोलियम। पेट्रोलियम कभी भी समुद्र के किनारे साइड निकलता है। अभी झारखंड में सोचोगे ना पेट्रोलियम निकालने के लिए नामुमकिन है। क्या निकलेगा? कोयला निकलेगा, ठीक है, क्योंकि झारखंड बीचों बीच में है। देखो ना झारखंड एकदम पूरा बीच में है यहाँ पर, तो सबसे ज़्यादा इसीलिए आज पेट्रोल इतना महंगा है और कोयला बहुत सस्ता होता है। समझ आया? कोयला उतना महंगा नहीं है। को, कोयला का उपयोग ही आज के टाइम में कौन कर रहा है? समझ आ गया? प्राकृतिक गैस ना है, एलपीजी कौन सा गैस है? प्राकृतिक है। समझ आ गया? ऐसे तो सब प्राकृतिक है। तो प्राकृतिक गैस और तेल और जितना ये सब निकलता है ना, ये सब अवसादी शैलों के बीच में ही पाया जाता है। जैसा कि अभी देखना यहाँ पे जीवाश्म में पाया जाएगा ना, ये सवाल बहुत बार पूछा हुआ है, लगभग चार साल से लगातार ये सवाल पूछ रहा है, मतलब एक साल दो साल बीच करके, और ये सवाल पूछता ही है कि बताइए जीवाश्म कौन से सेल में पाया जाता है? आग्नेय, कायांतरित, अवसादी, या इनमें से कोई नहीं, या इनमें सभी। तो कि, किन में पाया जाएगा?
अवसादी में। किसमें पाया जाएगा? अवसादी सेडिमेंट्री में, एकदम फिक्स है जीवाश्म। अरे देखो ना, बालू के टुकड़ा में, ये जो बालू का टुकड़ा था इसमें जगह बच रहा है कि नहीं बच रहा है? तो इसमें तेल उल नहीं जाएगा, तेल उल नहीं पाया जाएगा, जीवाश्म का अवशेष छोटा मोटा नहीं पाया जाएगा, बिल्कुल, तो ये पाया जाता है। इसके बाद परत दर परत सटा होता है, आपस में चिपक के रहता है, ठीक है ना, परत दर परत अलग करेंगे अलग हो जाएगा, समझ आया। इसके बाद जब परत दर परत सटा हुआ रहेगा तो क्या उस पर चिन्ह नहीं पाया जाएगा? एक सवाल पूछता था, रिपल मार्क्स, ठीक है, रिपल मार्क्स कौन से सेल पर पाया जाता है? सवाल पूछता है रिपल मार्क्स, तो ये किस में पाया जाएगा? अवसादी। किस में पाया जाएगा? अवसादी। पूछता है पैरों के निशान कौन से सेल में पाया जाएगा? अवसादी। हाथी के पैर का निशान किसमें पाया जाएगा? अवसादी। दुनिया के कोई भी निशान की बात आए और कोई भी चट्टान की बात आए तो उसमें कौन सा याद रखना है? ये वाला निशान किसमें पाया जाएगा? इसमें कौन कोई भी निशान हो, क्योंकि आपको पता है कि प्राथमिक सेल एकदम मजबूत होता है, उसमें किसी प्रकार का कोई भी निशान नहीं होता है। कायांतरित में भी कोई निशान नहीं होता है, थोड़ा सा निशान होता है जो कि कायांतरित वाले चैप्टर में आपको बता देंगे। ऐसे लेयर बताया था ना, एक लेयर, दो लेयर, तीन लेयर नहीं बताया था कलर के आधार पर, तो वो वाला था, तो उसको अभी नहीं पढ़ना है। बस समझना कि कोई भी निशान हल्का फुल्का जो भी पाया जाएगा, थोड़ा सा भी उसमें कोई भी चेंजिंग होगा, तुरंत इफेक्ट किसमें मिलेगा आपको? अवसादी में, ठीक है। चट्टान मुलायम हो, हो सकता है कि नहीं हो सकता है? अरे मुलायम है तभी तो कोई निशान बन जा रहा है ना, क्योंकि बालू बालू है तो इसको क्या ऐसे पसारेंगे पसर भी जाएगा, ऐसे करेंगे ये भी हो जाएगा, तो मुलायम होता है। संधियाँ पाई जाएगी, संधि का मतलब क्या होता है? जोड़। संधि का मतलब क्या होता है? जोड़। जैसे कि बताया था कि आग्नेय शैल जो होता है उसके ऊपरी भाग में संधि पाया जा सकता है, मोड़, क्योंकि ऊपर का भाग पहले कमजोर होता है, अंदर वाला उतना कमजोर नहीं होता है। इसमें क्या होगा कि पूरा सेले में इसमें संधि पाया जाएगा, पूरा सेल में, ऐसा नहीं कि सेल के ऊपरी भाग में है, सेल तो बना ही नहीं है, ये तो बालू का टुकड़ा टाइप का है ना, सेल आ, सेल है ही नहीं है, छोटा छोटा बालू के टुकड़ा के साइज का है। देखिए आगे प्रविश्य होते हैं, क्या होते हैं ये? प्रविश्य। प्रविश्य समझते हैं, अभी बताया था ना, प्रवेश करने वाला, पानी इसमें प्रवेश करेगा बिल्कुल। पाना, पानी डाल के देखो उसमें पानी एकदम पूरा चला पूरा चला जाता है। बालू रखो और बालू में पानी डाल दो, तुरंत पानी भीतरे तन को इधर एने ओने पसरता भी नहीं है, ठीक है। और तेल जाएगा कि नहीं, तो जितने भी तेल वोल पाया जाता है ना, जैसे किरोसिन हो गया, पेट्रोलियम हो गया, पेट्रोलियम में डीजल पेट्रोल सब हो गया, तो और जितने भी और भी गैस उस पाए जाते हैं, प्राकृतिक गैस, सब किसके बीच पाए जाएंगे? अवसादी शैलों के बीच में, अवसादी शैलों के बीच में, ऐसा नहीं किनारे किनारे या बीच में शैल, नहीं, इसके बीच में ही पाया जाएगा। रसगुल्ला होता है ना, रसगुल्ला, रसगुल्ला के अंदर में रस होता है ना, वैसे पाया जाता है, उसको गारोगे तो तेल निकलेगा ऐसे, तो उस उसका प्रोसेस है वो मशीन द्वारा निकलता है, जो कि आपको केमिस्ट्री के चैप्टर सिक्स या सेवन में पढ़ना है, है ना। खनिजों का सांद्रण कुछ है, ऐसा कुछ करके चैप्टर है, देख लेना, खनिजों का सांद्रण कुछ चैप्टर है जो कि Class 12th में हम पढ़ाएंगे आपको, ठीक है। शीघ्र अपरदन, अपरदन मतलब मिट्टी का कटाव, अपरदन मतलब मिट्टी का कटाव, क्योंकि देखो आग्नेय शैल में, ठीक है, आग्नेय शैल में अपक्षय का प्रोसेस हुआ और अपक्षय प्रोसेस होने के बाद हम अवसादी शैल को तो बना दिए, अवसादी शैल को बना दिए तब तो उसमें कौन सा प्रोसेस बाकी रह गया? अपरदन। भाई मिट्टी बनाइए दिए हम उसको तो अपरदन ना होगा, उसमें मिट्टी कटेगा ऐसे। तो ये होता है शीघ्र अपरदन, जल्दी हो जाएगा क्योंकि कमजोर है, मुलायम भी है, सब कुछ, तो जल्दी मिट्टी कट सकता है, समझ आया। इसके बाद इसका एग्जाम्पल की बात कीजिए, उदाहरण चूना पत्थर होगा। चूना पत्थर को इंग्लिश में लाइम स्टोन कहते हैं। क्या कहते हैं?
लाइम
लाइम स्टोन। लाइम स्टोन कभी कभी चूना पत्थर नहीं देता एग्जाम में, बोल देगा लाइम स्टोन ही बोल, मतलब लिखो। बलुआ पत्थर को सैंड स्टोन कहते हैं, सैंड बने बालू, स्टोन बने पत्थर, ठीक है, तो बलुआ पत्थर हो गया। चिकनी मिट्टी क्या होता है? चिकनी मिट्टी, काली मिट्टी होता है ना, काली मिट्टी, ये सब का निर्माण एक से होता है, बड़ी भयानक होता है काली मिट्टी का निर्माण, पढ़ा दे उसको भी। काली मिट्टी कुछ है नहीं ऐसे, देखो काली मिट्टी ऐसे देखना, दुनिया में ना ज़्यादा तुमको मिट्टी देखने को नहीं मिलेगा, ज़्यादा कलर होता है क्या? पिंक कलर की मिट्टी कभी देखी है?
नहीं।
खाली ब्लैक रेड येलो, मतलब रेड येलो मिक्स रहता है।
येलो हाँ।
अब देखना ये कहाँ से आया, ये कलर कहाँ से आया, ये कलर कहाँ से आया?
खाली कलर रहता है। और
ग्रीन कलर का मिट्टी क्यों नहीं होता है, है कि नहीं?
सर हमारे पृथ्वी में ग्रीन कलर का है ही नहीं मैग्मा।
वो बात है ये नहीं है। तो नीला कलर का है ना पृथ्वी, तो नीला कलर की मिट्टी क्यों नहीं होता?
हाँ नहीं होता है इसका।
गलत बात है। लावा मैग्मा पढ़ाए थे, लावा का कलर कैसा होता है?
हाँ। ला ला लावा के कलर मैग्मा लाल लाल और पीला।
लाल। अच्छा हाँ, लावा का काला होता है। मैग्मा का, मैग्मा का कलर कैसा होता है? लाल और पीला, लाल और पीला। तो केवल मैग्मा से जो जो केवल ला, आ, लाल कलर का केवल मैग्मा ही ठंडा हुआ है तो वो तो पत्थर बन गया, उसका अपरदन अपरदन होगा, अपक्षय होगा, इतना मिट्टी टाइप के वो बन जाएगा। लास्ट में हम बोले थे ना, तोड़ोगे तो क्या बन जाएगा? मिट्टी।
मिट्टी।
तो उससे जो मिट्टी बनेगा ना, अब देखना लाल मिट्टी कभी चिकना नहीं होता है, लाल मिट्टी कभी चिकना नहीं होता है, क्योंकि मैग्मा अचानक से ठंडा हो, हो ही नहीं सकता है। मैग्मा ठंडा होगा तो पहले लावा बनेगा, मैग्मा अचानक से ठंडा नहीं हो सकता है। तो वो लाल कलर का जो रहता है ना, उसको बोलते हैं हम लोग मिट्टी रहता है, लेकिन दानेदार संरचना उसमें पाई जाती है, पूरी तरीके से वो नहीं होता है, ठीक है ना। इसके बाद काली मिट्टी, काली मिट्टी बनता है लावा से, पहले मैग्मा से बढ़िया से विधिवत रूप से क्या बन चुका है?
लावा।
लावा। और लावा से बढ़िया को उदाहरण भी बताए थे आपको, पत्थर आ, आ, क्या चीज़, पहाड़ का नाम बताया था, ट्रैप, उससे ट्रैप का निर्माण होता है, दक्कन ट्रैप।
लावा।
दक्कन ट्रैप का कलर बताया था ना, ब्लैक है, सीढ़ीनुमा संरचना बना हुआ है, तो आराम से मैग्मा बाहर निकल के ठंडा हुआ पड़ा है, जिससे बन गया पहाड़। और उस इलाके में काली मिट्टी पाई जाती है, जैसे गुजरात, मध्य प्रदेश हो गया, मुंबई हो गया, है ना, ऐसे। रा, राजस्थान नहीं, राजस्थान का कलर भी देखो ना, वहाँ पे रेत है, मरुस्थल, वहाँ पे गया ही नहीं, इधर ही पसर गया, समझ आ गया ना। तो काली मिट्टी का निर्माण ऐसे होता है, मतलब मिट्टी बना, पत्थर से मिट्टी बनने का प्रोसेस कौन से सेल में होगा? पत्थर से मिट्टी बनने का प्रोसेस कौन से सेल में होगा? अवसादी में। किसमें होगा? अवसादी में। बस पत्थर से मिट्टी बन जाएगा और कुछ प्रोसेस नहीं है, पत्थर से मिट्टी। तो पत्थर से मिट्टी बनने का प्रोसेस के पीछे क्या कहानी था? अपक्षय अपरदन, अपक्षय अपरदन, इतना ही। चलिए, तो ब्लैक मिट्टी जो बनता है ना, चिकनी मिट्टी से कहते हैं। क्या कहते हैं? चिकनी मिट्टी, एकदम पूरा चिकनी मिट्टी, एकदम प्लेन रहेगा और जल धारण क्षमता बड़ी भयानक रहता है। कभी देखिए काली यदि खेत होगा आप लोग के, काला वाला मिट्टी वाला, उसमें यदि पानी को, जैसे कोई फसल को सिंचाई करना है, है ना, तो पहली चीज़ तो ये बहुत ज़्यादा उपजाऊ होती है। का, काली मिट्टी में क्या होता है, बहुत ज़्यादा उपजाऊ होती है, लाल उपजाऊ नहीं होती है उतना ज़्यादा मिट्टी, ठीक है ना। तो काली मिट्टी बहुत उपजाऊ होती है उसमें, क्योंकि जल धारण क्षमता भी होती है, प्लस में लावा में बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, तो वो मिनरल्स मिट्टी में पाए जाते हैं, समझ आ गया। तो उसको यदि हम पानी पटा देते हैं, उसको पानी पटाना बोलता है ना, पानी पटा दिए, एक हफ्ता तक पानी ना मत भी डालो उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि चिकनी मिट्टी है। धीरे धीरे जल को एक्सेप्ट करेगा, नहीं तो जल तैरते रहेगा। जैसे धान वान रोपाता है ना, धान का रोपाई, तो उसमें देखिएगा जिस, जिस, जिसका काली मिट्टी रहता है ना, उसमें बड़ा मतलब क्या बोलते हैं उसको, मतलब कि किसान परेशान नहीं होता है उस खेत को सींचने के लिए, आराम से उसमें ये होता है। चलिए, तो काली मिट्टी समझ आ गया। तो एग्जाम्पल पता चल रहा है ना क्या क्या होता है इसका। एग्जाम्पल में क्या आ गया, चूना पत्थर, बलुआ पत्थर, चिकनी मिट्टी, जिप्सम जानते हैं क्या होता है, C S O four two H two O, नहीं, कैल्शियम सल्फेट।
yes.
तो प्लास्टर ऑफ पेरिस से ये बनता है। चूना पत्थर, तो चूना पत्थर का है ना रूप हो गया को, है कि नहीं, चू, चूना होता है कि नहीं उसमें, तो जिप्सम।
होता है जी तो।
डोलोमाइट, डो, डोल, डोलोमाइट भी पूछता है, डोलोमाइट कौन सा सेल है, औषधि।
हाँ
डोलोमाइट कौन सा सेल है, औषधि। इसके अलावा कल ही एक चीज पढ़ाए थे आपको, कांग्लोमेरेट।
यस।
क्या पढ़ाए थे, कांग्लोमेरेट।
कांग्लोमेरेट।
अब बताए थे हम ये चीज कि कांग्लोमेरेट बालू जैसे छोटे, मतलब बालू नहीं बोल सकते, टुकड़ा टुकड़ा टाइप का होता है, जैसे इतना बड़ा सा टुकड़ा हो जाएगा, इतना बड़ा सा, ठीक है, ऐसे टुकड़ा के रूप में क्या पाया जाता है, कांग्लोमेरेट, जो कि धरती के अंदर में होता है। सच समझ आया, धरती के अंदर में। अब जब ऊपर जब ब्लास्ट करेगा ना, तो ब्लास्ट करेगा, जैसे विस्फोटक ज्वालामुखी नहीं बताया था कल एक्स्ट्रा में, तो वो वाला जो ब्लास्ट करेगा तो जो टुकड़ा वाला जो सेल होगा, टुकड़ा वाला सेल ऊपर आ जाएगा, टुकड़ा वाला सेल ऊपर आ जाता है, तो उसका ऑलरेडी साइज छोटा छोटा होता है, तो उसको हम लोग किस कैटेगरी में रखेंगे, Sedimentary Rocks में। कभी भी सवाल पूछता है, कल, कल भी इसका जिक्र हम किए थे, तो बताया था कि 50% जब ऑप्शन ये नहीं दे तब आपको आग्नेय मारना है, मतलब इसका निर्माण के दृष्टिकोण से देखेगा ना कि इसका निर्माण हुआ किससे, तो मैग्मा लावा से ही हुआ है, ठीक है ना। लेकिन विस्फोट के चलते ये छोटे छोटे टुकड़ा में बट गया, छोटे छोटे बनिए गया तो सीधा इसको अवसादी नहीं बोल देंगे एक लाइन में। चलिए, तेल एवं खनिज, जितने भी खनिज पाए जाते हैं दुनिया के, जितने भी खनिज भूपर्पटी पर पाए जाते हैं ना, सभी खनिज कौन से चट्टानों के बीच में पाए जाएंगे, अवसादी शैल, क्योंकि प्राथमिक में तो नामुमकिन है, बीच में जगह ही नहीं बचता है। और क्या बोलते हैं उसको, कायांतरित में तो अभी कायांतरित पढ़ाएंगे तब कंप्लीट कर देंगे उसको। तो खनिज और तेल, तेल बताया था ना, ये सब चीज़ अवसादी शैलों की उपस्थिति में ही पाई जाती है। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया? आप लिखना चाहेंगे तो इसको आप लोग लिख लीजिए, ठीक है ना, अच्छे से। आई होप that आपको भी समझ में आ गया होगा। आ, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, आ, जिसमें हम लोग इस अवसादी शैल को क्लासीफाई करेंगे। जय हिंद।